नमस्कार, मैं हूं प्रशांत भारद्वाज और आप देख रहे हैं NewsroomPost. दिल्ली के मुख्यमंत्री कहा जाए, aamaadmiparty के संयोजक कहा जाए, सिर्फ आम आदमी कहा जाए या दिल्ली का मालिक कहा जाए, arvind kejriwal के लिए कोई भी पदनाम लगाने से पहले थोड़ा सोचना पड़ता है, क्योंकि उनकी कथनी और Karni हमेशा रेल की पटरियों की तरह एक दूसरे से अलग-अलग ही चलती हैं। operationsheeshmahal ने उनकी आम आदमी वाली छवि पर बड़ा तगड़ा डेंट डालने के साथ ही उनकी दिल्ली के मालिक वाली असली जो छवि है, जो चेहरा है, उसको बेनकाब किया है। खुलासा हुआ कि उन्होंने अपने बंगले को चमकाने में 45 करोड़ रुपए खर्च कर दिए। इस खुलासे के बाद बीजेपी दिल्ली के मुख्यमंत्री पर लगातार हमलावर है। operationsheeshmahal के पांचवें पार्ट में satelliteimage से जो खुलासा हुआ, उससे यह पता चला कि रेनोवेशन की जगह नया घर ही खड़ा कर दिया गया। दिल्ली सीएम के बंगले की सैटेलाइट तस्वीरें दिखाती हैं कि केजरीवाल का पुराना घर कहां है और अब नया घर कहां है। इसके साथ ही यह भी सवाल है कि इसमें नियमों की अनदेखी भी की गई है। सैटेलाइट तस्वीरों से यह पता चला है कि यह कैसे नया घर देखते ही देखते बन गया। 2013, 2016 और फिर साल 2017 की तस्वीरें, उसमें बिल्टअप एरिया आप साफ तौर पर देख सकते हैं। 2015 में दूसरी बार सीएम बनने के बाद केजरीवाल यहां शिफ्ट हुए थे, लेकिन फिर 4 साल बाद ही 2021 के मार्च महीने में यह तस्वीर पूरी तरह बदली हुई दिख रही है। अब इसके बाद सवाल ये उठ रहे हैं कि सीएम केजरीवाल पुराने घर में रहते हुए नया घर बनवा रहे थे, तो टेंडर एडिशन मॉडिफिकेशन आखिर क्यों नहीं निकला? सैटेलाइट तस्वीरों से साबित हो रहा है कि पुराने घर में बदलाव या मरम्मत का कोई काम नहीं हो रहा था। अगर नया घर बनवाया गया तो उसका टेंडर क्यों नहीं निकाला गया? इसके पहले ऑपरेशन में यह भी खुलासा हुआ था कि कैसे 10 करोड़ रुपए से कम कीमत का प्रपोजल तैयार किया गया, 10 करोड़ से ज्यादा रकम होने पर इसका टेंडर निकालना पड़ा। इस नए खुलासे पर arvind kejriwal के पुराने सहयोगी रहे आशुतोष ने भी सवाल खड़े किए। उन्होंने कहा कि अगर कुछ गलत नहीं हुआ तो आकर बताना चाहिए, ये सवाल नहीं कि पेपर कैसे और कहां से मिले। वहीं दूसरी तरफ बीजेपी प्रवक्ता सुधांशु त्रिवेदी ने भी इस नए खुलासे पर कहा कि टोपी, मफलर, बंगला, गाड़ी सबका भेद खुल चुका है। विपक्ष के इन तमाम आरोपों पर aamaadmiparty या arvind kejriwal पर जवाब देते हुए बन नहीं रहा। वो केवल इसके बदले में पीएम मोदी पर आधारहीन आरोप लगाकर तेरा कॉलर मेरे कॉलर से ज्यादा गंदा है वाली राजनीति कर रहे हैं। तो इस वीडियो में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। arvind kejriwal के बंगले के रेनोवेशन का ये मुद्दा अभी उनके लिए कितना नुकसानदायक साबित हो सकता है, कमेंट करके जरूर बताइए। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर कर दीजिए और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जरूर कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाजत। नमस्कार।